आखिरी सवाल है, उसमें क्या गिवन है, ए एन, मतलब ये जनरल फॉर्म आपको गिवन है, ठीक है। और आपको क्या करना है, then its limit, again limit निकालनी है। लिमिट क्या होती है, जब एन अप्रोच करता है इन्फिनिटी के पास, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, शॉर्टकट है ये, ठीक है, और ये शॉर्टकट बहुत आसानी देगा आपको, लेकिन ये शॉर्टकट कोई रैंडम शॉर्टकट नहीं है, इसका एक बाकायदा रूल है जिसको हम बोलते हैं, और उस रूल का नाम क्या होता है, एल हॉस्पिटल। हॉस्पिटल बोल दो, जो बोलना बोल दो, ये एक साइंटिस्ट का नाम था, ठीक है। अगर आप इसको, अच्छा इस हॉस्पिटल भी लिखते हैं और इसके नाम में हॉपिटाल भी आता है, ठीक है, ज़्यादा नाम इसका ये मशहूर है एल हॉपिटाल, ठीक है। तो एल हॉपिटाल रूल है जिसको बेसिकली मैं शॉर्टकट बता रहा हूँ आप लोगों को। वो शॉर्टकट क्या कहता है कि जब आप लिमिट किसी में पुट करो, किसी सीक्वेंस में या किसी फंक्शन की जनरल टर्म में आप लिमिट पुट कर रहे हो लेट से, ठीक है, अगर आप लिमिट पुट करो और आपके पास ये वाली इनडिटर्मिनेट फॉर्म आए, अच्छा by the way indeterminate form मैंने बताई हुई है, दोबारा बता देता हूँ, टोटल सात इनडिटर्मिनेट फॉर्म है आपके पास। जब आप लिमिट पुट करो और वो इनडिटर्मिनेट फॉर्म आ जाए तो इसका मतलब है आपको फंक्शन को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि वो आंसर नहीं होता। इनडिटर्मिनेट फॉर्म का मतलब ही ये कि जिनको हम डिटरमिन ना कर पाएँ तो वो आंसर कैसे हो सकता है। अगर आप कभी लिमिट पुट करो और आंसर ज़ीरो ओवर ज़ीरो आए तो ये आपका आंसर नहीं है, आपको फंक्शन को चेंज करना पड़ेगा। ये पहली इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। दूसरी इनडिटर्मिनेट फॉर्म है plus minus infinity divide by plus minus infinity, मतलब इन्फिनिटी को अपने से ही डिवाइड कर दो, ये भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। तीसरी आपके पास क्या हो जाएगी, इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, ये भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। चौथी है ज़ीरो मल्टीप्लाई इन्फिनिटी, ये भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। अच्छा ये शुरू की दो और ये वाली, ये बहुत आती हैं आपके पास, और ये भी आती है, बाकी जो है वो काफ़ी रेयर है, वो भी देख लो आप, ठीक है। आपके पास है इन्फिनिटी अपॉन ज़ीरो, ये भी आपके पास इनडिटर्मिनेट फॉर्म होती है। उसके बाद एक आपके पास है ज़ीरो की पावर ज़ीरो, ये भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। और आखिरी है वन की पावर इन्फिनिटी, ये भी एक इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। तो आपने लिमिट को जब भी सॉल्व करना है, क्योंकि अब लिमिट के सारे आगे क्वेश्चन आने लगेंगे, अभी भी आ रहे थे लेकिन वो थोड़े ईजी थे। जब भी लिमिट क्वेश्चन आए, इनमें से अगर सात कोई भी आ जाए ना, तो उसका मतलब है आपका आंसर ये नहीं है, आपको फंक्शन को चेंज करना पड़ेगा, बस ये आंसर ना आए, इसके अलावा कुछ भी आ जाए ये आंसर नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो अब ली हॉपिटाल रूल हमें क्या कहता है, वो कहता है कि अगर आप किसी फंक्शन में लिमिट पुट कर रहे हो और उस फंक्शन का आंसर क्या आ रहा है, मतलब उस फंक्शन के आंसर में जो इनडिटर्मिनेट फॉर्म आ रही है वो ये दो आ रही हैं, या तो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो आ रही हैं या इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी आ रही हैं, तो तब ये वाला रूल एप्लीकेबल होगा, या आप शॉर्टकट बोल लो, ठीक है। जब भी आप पुट करो और ये दो इनडिटर्मिनेट फॉर्म आए तब आप ये वाला रूल लगाओगे, ठीक है। अगर बाकी आएंगे तो आप फंक्शन को इसी फॉर्म में चेंज करोगे, वो मेरा टॉपिक नहीं है, वरना फिर बहुत ही डाइवर्ट हो जाएगा। तो शॉर्टकट क्या है कि जब आप पुट करो लिमिट और ये वाली चीज़ आ जाए, ठीक है, तो आप ये रूल अप्लाई करोगे। और रूल क्या कहता है, रूल ये कहता है कि आप न्यूमरेटर को भी डिफ्रेंशिएट करो, डिनोमिनेटर को भी डिफ्रेंशिएट करो, ठीक है।
और उस वक्त तक करते रहो जब तक ये फॉर्म हटे ना, ठीक है। कहने का मतलब अगर आप इन्फिनिटी पुट करो तो इन्फिनिटी का स्क्वायर भी इन्फिनिटी होता है, तो ऊपर आपके पास आ गया इन्फिनिटी, नीचे भी आप पुट करोगे तो आपके पास इन्फिनिटी ही आएगा, ठीक है। तो इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी आपके पास ही आ गई। इसका मतलब है आप इस पर ये वाला रूल लगा सकते हो। रूल क्या कहता है, आपने न्यूमरेटर को भी डिफ्रेंशिएट करना है, डिनोमिनेटर को भी करना है, उस वक्त तक जब तक आपका आंसर ना आए। तो आप डिफ्रेंशिएट करो, फोर एन स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करो, क्या आएगा, एट एन, ठीक है। अब ये आपको आना चाहिए डिफरेंस, मतलब डेरिवेटिव कैसे लेते हैं। एन स्क्वायर का derivative two n minus three n का थ्री आएगा। अगर आप अब लिमिट पुट करो, मतलब एन की जगह इन्फिनिटी पुट करो, तब भी आपके पास इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी ही आएगा। इसका मतलब है अभी भी आपका आंसर नहीं आया, आप दोबारा डिफ्रेंशिएट करो, दोबारा न्यूमरेटर करो, आपके पास आएगा एट, और डिनोमिनेटर करो आपके पास आ जाएगा टू, और एट ओवर टू आपको पता है फोर के बराबर होता है। तो आपने उस वक्त तक डिफ्रेंशिएट करते रहना है जब तक आपका आंसर ना आए। जैसे ही आंसर आ जाए आपका सवाल ख़त्म, वो आपका आंसर है, ठीक। तो सबसे पहली चीज़, जब आप पुट करो इन दो में से कोई भी इंडिटर्मिनेट फॉर्म आए तब आप ये वाला रूल लगाओगे, ठीक है। एक और कन्फ्यूजन मैं क्लियर कर दूं, आमतौर पे जब इसको डिफ्रेंशिएट करने का मैंने बोला है ना, तो स्टूडेंट ये समझेंगे कि मैं इस पर क्वोशंट रूल लगा रहा हूँ। क्वोशंट रूल लगता है एक साथ अगर मुझे डिफ्रेंशिएट करना है। मैं अभी बात कर रहा हूँ कि अलग अलग डिफ्रेंशिएट करना है आपको, आपको न्यूमरेटर को भी अलग डिफ्रेंशिएट करना है, डिनोमिनेटर को भी अलग डिफ्रेंशिएट करना है। तो यहाँ पे क्वोशंट रूल नहीं लगाना आपको, इसको आप इंडिपेंडेंटली डिफ्रेंशिएट करो। जैसे आपके पास नॉर्मल फोर एन स्क्वायर लिखा हो ना, आप डिफ्रेंशिएट करते हो वैसे ही करो, तो ये कंफ्यूज नहीं होना। अभी आगे हर सवालों में यही होगा, आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक। तो इस तरह सॉल्व करो, आपके पास फोर आ जाएगा। दूसरा इसका तरीका, अच्छा ये बहुत शॉर्ट है, ये आपको दिखने में लग रहा है क्योंकि समझा रहा हूँ मैं, बहुत शॉर्ट तरीका है। लंबा वाला तरीका यही है कि जो आपने किया होगा ना 1.4 में 3 में, वो आप देख लेना जाके हम किस तरह सॉल्व करते थे, वो लंबा वाला तरीका है, लेकिन वो करने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। विद that being said, हम भी अंग्रेज़ी बोलने लग गए हैं थोड़ी बहुत। अब हम करते हैं लिमिट फंक्शन की स्टार्ट करते हैं। ये आखिरी टॉपिक है चैप्टर नंबर वन का। और अब जब मैंने आपको रूल बता दिया ना, अब आपने कुछ और करना ही नहीं है, आपने हर एक में डिफ्रेंशिएट मतलब यही वाला रूल लगाना है, क्योंकि मेजॉरिटी क्वेश्चन में आपकी या तो ये वाली इंडिटर्मिनेट फॉर्म आती है या ये वाली आती है, और इन दोनों पे रूल आपका एप्लीकेबल है। जैसे पहले वाले को लेट कर लो, लिमिट एक्स अप्रोच कर रहा है zero sine three x tangent four x. इसका लंबा वाला तरीका बड़ा डिफरेंट था, वो आप देख लेना जाए कैसे। शॉर्ट वाला तरीका क्या है, सिंपल डिफ्रेंशिएट करो आप। अच्छा, जब आप पुट करोगे जीरो यहाँ पे तो साइन जीरो आपको पता है जीरो के बराबर होता है, इधर पुट करो जीरो, टेंजेंट जीरो भी zero upon zero. Indeterminate form आ रही है ये वाली, रूल अप्लाई कर दो आप। साइन थ्री एक्स को डिफ्रेंशिएट करो, आपके पास क्या आएगा, थ्री कॉस थ्री एक्स, और टेंजेंट फोर एक्स को करो तो आपके पास आएगा four sec square four x, ठीक है। अब आप क्या करो, अब लिमिट अप्लाई करके देखो आंसर आ रहा है या नहीं। एक्स की जगह जीरो पुट करो, कॉस जीरो क्या होता है वन के बराबर, तो थ्री को वन से करो थ्री आ जाएगा।
यहाँ ज़ीरो पुट करो, सेक ज़ीरो होता है वन, वन का स्क्वायर भी वन, फोर को वन से करो फोर आ जाएगा। अगर ये कैलकुलेशन ना आपको आती हो तो आप कैलकुलेटर से कर लेना, क्योंकि ये कैलकुलेटर अलाउ होता है, लेकिन इतनी बेसिक कैलकुलेशन तो आपको आनी चाहिए कि सेक ज़ीरो क्या होता है, कॉस ज़ीरो क्या होता है, सब ठीक। तो आप देखो अब आपका आंसर आ रहा है थ्री ओवर फोर और ये आपका आंसर है, ठीक। सेकंड फंक्शन, सेकंड एमसीक्यूज आपके पास क्या है, लिमिट थीटा अप्रोच कर रहा है zero, one minus cos theta over theta square. सबसे पहले आप लिमिट पुट करो, थीटा की जगह जीरो पुट करो यहाँ पे, कॉस जीरो क्या होता है वन, वन माइनस वन ज़ीरो, इधर भी थीटा की जगह zero, zero upon zero, rule apply कर दो। रूल क्या है, वन का डेरिवेटिव हो जाएगा जीरो, कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन होता है, minus minus positive, theta square का डेरिवेटिव टू थीटा। अब अगर आप लिमिट पुट करोगे तो करके देख लेते हैं, जीरो पुट करो यहाँ पे, साइन जीरो जीरो होता है, यहाँ भी जीरो पुट करो, टू को जीरो से करो जीरो, इसका मतलब है दोबारा इनडिटर्मिनेट फॉर्म आ रही है। आपने कुछ नहीं करना भाई, आपने बस आप डेरिवेटिव लेते रहना है। साइन थीटा का डेरिवेटिव लो दोबारा, कॉस थीटा आ जाएगा आपके पास, और टू थीटा का डेरिवेटिव क्या होगा, सिंपल टू होगा। अब आप पुट करके देख लो। अच्छा ये चीज़ें पेपर में करने की ज़रूरत नहीं है, जल्दी जल्दी करना, मैं सिर्फ समझाने के लिए कर रहा हूँ। पेपर में कोई हैंड राइटिंग कुछ नहीं करना, बस आपको जल्दी सॉल्व करना होता है, टिक लगाना होता है। अब आप पुट करो, कॉस जीरो क्या होगा वन, और टू तो अपनी जगह पे, तो आंसर इसका क्या आ जाएगा, वन ओवर टू आ जाएगा। ये भी सवाल, अच्छा ये तो आपको पता है, ये तो फॉर्मूला हमने पढ़ा था लिमिट के अंदर कि जब एक्स अप्रोच कर रहा है जीरो के पास, tangent x over x one के बराबर होता है, ठीक है। अगर आप इसको डायरेक्ट मतलब नॉर्मल तरीके से सॉल्व करोगे ना तो आपके पास इनडिटर्मिनेट फॉर्म आ रही होगी, तो आप वही ली हॉपिटाल रूल लगाओगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा। लेकिन जब आपको डायरेक्ट पता है कि ये वन के बराबर होता है तो इतनी लंबी करने की क्या ज़रूरत है, ठीक है। उसके बाद फोर जो है आपके पास वो है कि लिमिट एक्स अप्रोच कर रहा है इन्फिनिटी के पास, x plus one, x square plus x plus one, ठीक है। अगर आप इन्फिनिटी पुट करोगे, मतलब लिमिट पुट करो, तो यहाँ इन्फिनिटी प्लस वन इन्फिनिटी ही होता है, इन्फिनिटी का square plus infinity plus one, ये भी इन्फिनिटी ही आएगा आपके पास। इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, इसका मतलब है आप इस पर ली हॉपिटाल रूल लगा सकते हो। डिफ्रेंशिएट कर दो भाई इसको, एक्स प्लस वन का डेरिवेटिव, एक्स का डेरिवेटिव वन, वन का डेरिवेटिव तो जीरो, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स, एक्स का डेरिवेटिव वन। अब आप क्या करो, अब आप इन्फिनिटी पुट करके देखो, ये हो जाएगा वन ओवर टू को इन्फिनिटी से करो तो इन्फिनिटी, इन्फिनिटी प्लस वन भी इन्फिनिटी, और वन ओवर इन्फिनिटी की लिमिट क्या होगी, ज़ीरो के बराबर होगी। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका करेक्ट होगा। उसके बाद फाइव क्या आपको गिवन है, sine square three x over x square और लिमिट टेंड कर रही है ज़ीरो के पास, वो आपको निकालना है। मतलब अगर आप इसको लिखो तो इस तरह लिख सकते हो, लिमिट Tends to zero sine square three x over x square. अब देखो जब ये स्क्वायर आ जाता है ना न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों पे, ख़ास तौर पे अगर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के ऊपर स्क्वायर आ गया तो इसको डिफ्रेंशिएट करना आपके लिए डिफिकल्ट भी हो जाएगा और सवाल भी आपका डिफिकल्ट हो जाएगा, क्योंकि एक दफ़ा डिफ्रेंशिएट करोगे आपके पास काफ़ी मुश्किल डेरिवेटिव आएगा, फिर जब दोबारा करोगे तो आप फंस जाओगे, ठीक। इसका सबसे अच्छा तरीका क्या है कि आप वो लिमिट की प्रॉपर्टी लगाओ सबसे पहले, कि अगर दोनों के ऊपर स्क्वायर है ना तो आप इसको होल स्क्वायर लिख लो। ये लिमिट की प्रॉपर्टी नहीं है, सिंपल फ्रैक्शन की प्रॉपर्टी है, लिमिट की बाद में बताता हूँ। दोनों के ऊपर स्क्वायर था, मैंने होल स्क्वायर लिख लिया। उसके बाद लिमिट की प्रॉपर्टी है कि अगर आप ऐसे फंक्शन की लिमिट निकालो जिसका स्क्वायर गिवन है, तो आप क्या करो, इस लिमिट को भी धक्का मार के अंदर स्क्वायर के अंदर ले जाओ, ठीक है। तो ये पूरा सवाल इस तरह बन जाएगा, ठीक। अब अंदर आप क्या करो, ली हॉपिटाल रूल लगा दो, या फॉर्मूला लगा सकते हो वो भी लगा दो, ईजी है वो, ठीक है। लेकिन ली हॉपिटाल रूल हम लगा रहे हैं तो वही लगा देते हैं, ठीक। तो अंदर आप जिस तरह सॉल्व करते थे ना बाकी सवाल वैसे सॉल्व करो। अगर आप जीरो पुट करोगे, साइन जीरो क्या होता है, जीरो, एक्स की जगह जीरो, तो अंदर आपके पास आंसर क्या आ रहा है, इनडिटर्मिनेट फॉर्म आ रही है ये वाली, तो इसका मतलब है आप ली हॉपिटाल रूल लगा सकते हो। साइन थ्री एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, थ्री कॉस थ्री एक्स, और एक्स का डेरिवेटिव वन होता है, लिखने की ज़रूरत भी नहीं है। और अच्छा लिमिट क्या है, लिमिट एक्स अप्रोच कर रहा है ज़ीरो के पास, ठीक है, और बाहर क्या है, स्क्वायर है। क्या आपने क्या किया, न्यूमरेटर को डिफ्रेंशिएट किया ये आया, डिनोमिनेटर को डिफ्रेंशिएट किया वन आया, ठीक है, और बाहर स्क्वायर है। अब आप पुट करके देखो, जब आप ज़ीरो पुट करोगे, कॉस ज़ीरो क्या होता है वन, थ्री को वन से करो तो थ्री आंसर आएगा, ठीक है, वन लिखने की ज़रूरत नहीं है। और बाहर क्या है, होल स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर नाइन के बराबर होता है, ठीक है। तो जो ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको लग रहा है मैं स्पीड में बोल रहा हूँ तो आप स्पीड भी आहिस्ता कर सकते हो, ये चीज़ें बहुत बच्चों वाली हैं और मेरी स्पीड भी नेचुरली थोड़ी तेज़ है। उसके बाद अगर आप सिक्स देखो, सिक्स हम करते हैं, पेज हमारा ख़त्म हो गया, लेकिन टेंशन की बात नहीं है, हमने पेज सारे रखे हुए हैं, आज Chapter 1 ख़त्म करके ही उठेंगे। अगर आप देखो, नज़र ही नहीं आ रहा, हाँ सिक्स में क्या गिवन है, लिमिट एक्स अप्रोच कर रहा है ज़ीरो के पास, sine square x cos x over x square, ठीक है। अब सबसे पहले अगर आप ज़ीरो पुट करोगे तो आप देख लेना ज़ीरो अपॉन ज़ीरो ही आ रही होगी, बहुत दफ़ा बताया। अगर आप ली हॉपिटाल रूल लगाओगे इसके ऊपर तो नुकसान क्या होगा कि फंक्शन आपका बहुत मुश्किल हो जाएगा डिफ्रेंशिएट करना, ठीक है, वो आप करके देखना आपको आइडिया हो जाएगा। तो इसका शॉर्ट तरीका ये है कि आप जो इंटर में भी करते हुए आ रहे थे वन में, आप इन दोनों को अलग कर दो। लाइक एलसीएम ब्रेक नहीं कर रहा मैं क्योंकि दो टर्म नहीं है ना, एक ही टर्म है दोनों में। आप इस तरह लिख सकते हो Sine square x over x square और कॉस एक्स को अपनी जगह पे लिखो, ठीक है। मल्टीप्लाई इसलिए डॉट लगा दिया। अब लिमिट की प्रॉपर्टी है, दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे हो तो आप क्या करो, दोनों की इंडिविजुअल लिमिट लो, ठीक है, और उनको आपस में क्या करो, मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। अच्छा, x की जगह जब आप यहाँ जीरो पुट करोगे, कॉस जीरो तो क्या होता है, वन होता है, तो इसका आंसर तो आपके पास वन आ गया डायरेक्ट। इधर जब आप जीरो पुट करोगे तो आपके पास अगेन वही इनडिटर्मिनेट फॉर्म आ रही होगी। अगेन मैंने बताया था स्क्वायर की फॉर्म है तो आप उसमें चेंज कर लो, होल स्क्वायर लिख दो। उसके बाद इस लिमिट को धक्का मार के अंदर कर दो और बाहर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब आपको पता है लिमिट जब x अप्रोच कर रहा है जीरो के पास, sine x over x one होती है, ठीक है। ये फॉर्मूले आप याद कर लेना, मैंने इंटर में लिखवाए हुए थे, पीडीएफ भी दिया हुआ था सारे फॉर्मूले का, वैसे भी आपको मिल जाएगा, तो फॉर्मूले लाजमी याद कर लेना। अंदर इस पूरी लिमिट का आंसर आपको पता है वन के बराबर होता है, वन का स्क्वायर वन, वन को वन से करो तो आंसर वन ही आता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अच्छा देखो, लिमिट के काफ़ी मैंने फॉर्मूले आप लोगों को बताए थे, मैं कुछ फॉर्मूले दो जो इंपॉर्टेंट हैं वो बता रहा हूँ। जब भी आपके पास ये फॉर्म आए, लिमिट एक्स अप्रोच कर रहा है infinity one plus a over x, power क्या है बी एक्स, तो इसका डायरेक्ट आंसर आपके पास आता है ई की power a b, direct answer होता है, ठीक है। खाली ई कब आता है, जब आपके पास ए बी कुछ भी ना हो, मतलब लेट कर लो अगर ए बी दोनों वन हो जाए तो वन मल्टी सॉरी मतलब ए क्या है यहाँ पे वन है और बी भी यहाँ पे क्या वन है, तो ये क्या हो जाएगा ई की पावर ए बी होता है ना, तो वन को वन से मल्टीप्लाई करो वन आएगा ऊपर, और वन लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तो आपको डायरेक्ट पता होना चाहिए, लिमिट एक्स अप्रोच कर रही है इन्फिनिटी के पास, one plus one over x की पावर एक्स, ये आंसर होता है ई के बराबर, ठीक है। ये आप याद कर लो, ठीक है, और ये आप जनरल फॉर्म याद कर लो, a over x b x, तो ये बराबर होगा ई की पावर ए बी जब लिमिट अप्रोच करें इन्फिनिटी के पास। और इसी टाइप का एक और फॉर्मूला है जिसमें लिमिट इन्फिनिटी के पास अप्रोच नहीं कर रही, जीरो के पास कर रही है। फॉर्मूला क्या है, one plus a x over b divided by x, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है, इसमें जीरो के पास अप्रोच करती है, इसमें इन्फिनिटी के पास, तो कंफ्यूज नहीं करना। इसका भी आंसर क्या होगा, ई की पावर ए बी, लेकिन फॉर्म दोनों की अलग है, वो आप देख लेना, ठीक है। सिंपल जो एक्स के साथ लिखा हुआ है और जो एक्स के ऊपर लिखा हुआ है उनको आपस में मल्टीप्लाई कर दो और वो ई की पावर बना दो। अब हम सवाल सॉल्व करते हैं। सेवन गिवन है आपको कि लिमिट एक्स अप्रोच कर रहा है infinity one plus one over x m cube x over three, ठीक है। अब अगर आप गौर से देखो तो ये वाली फॉर्म है, क्योंकि एक्स इन्फिनिटी का अप्रोच कर रहा है और दिखने में आपको ये लग रही है, जिसमें ए क्या है यहाँ पे वन के बराबर है, मतलब एक्स के ऊपर वन है, मतलब ए वन के बराबर है, और बी क्या है जो एक्स के साथ लिखा हुआ है, एक्स के साथ ये पूरी चीज़ लिखी हुई है, ठीक है। तो बी यहाँ पे क्या है एम क्यूब ओवर थ्री, जैसे बी ये था ना एक्स के साथ जो चीज़ लिखी हुई है वो यहाँ पे क्या है एम क्यूब ओवर थ्री है।
इस पूरी चीज़ का आंसर आपको पता है किसके बराबर होता है, शॉर्ट ट्रिक क्या है, ई की पावर ए बी। तो आप लिख दो ई की पावर ए को बी से मल्टीप्लाई करो, वन है ए तो कुछ असर नहीं करेगा, तो ये क्या हो जाएगा एम क्यूब ओवर थ्री आ जाएगा। तो ई की power m cube over three, option number A जो है वो करेक्ट होगा। अच्छा एक और सवाल ये भी देख लो, अभी बताया था आप लोगों को, जब लिमिट एक्स इन्फिनिटी के पास अप्रोच करती है one plus one over x की पावर एक्स, तो ये पूरी चीज़ ई के बराबर होती है, ये वाला, तो ये तो आपको याद रखना चाहिए। तो नाइन का ऑप्शन ए हो जाएगा। अच्छा जी इजी कर लेते हैं ना, एक मुश्किल वाला है। इलेवन क्या है, थीटा अप्रोच कर रहा है zero, sine theta over theta, तो ये तो पूरा फॉर्मूला है जो अभी मैंने आप लोगों को बताया था। Limit x approaches to zero sine x over x one के बराबर होता है, तो ये पूरी चीज़। अच्छा इसमें मिस्टेक है ना, तो यहाँ थीटा लिखा हुआ है मैंने, theta approaches to zero sine theta over theta, तो इस पूरी चीज़ का आंसर वन के बराबर होता है, ठीक है, ये तो आपको आता है। ये भी बड़ी ईजी है, एक्स स्क्वायर ओवर नाइन है ना, तो आप x square minus sorry x square minus nine है ना ये, तो आप इसको इस तरह लिख सकते हो, x minus three x plus three, multiply करोगे दोबारा ये आएगी, और डिनोमिनेटर क्या है x minus three, x minus three x minus three cancel, x plus three बचेगा, और लिमिट क्या है, एक्स अप्रोच कर रहा है थ्री के पास, तो एक्स प्लस थ्री बचेगा, उसमें आप एक्स की जगह क्या पुट कर दो, थ्री पुट कर दो, थ्री प्लस थ्री सिक्स के बराबर होता है, जो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये भी हो गया, सब हो गया, बस आखिरी क्वेश्चन बचा है, वो क्वेश्चन नंबर एट है। क्वेश्चन नंबर एट थोड़ा लेंथी है, इसलिए मैंने कहा एंड पे करते हैं सुकून से। अच्छा बुक में मिस्टेक थी, एक्स अप्रोचेज टू इन्फिनिटी था, एक्स अप्रोचेज टू जीरो होगा यहाँ पे, ऑप्शन उसके हिसाब से ही है, जीरो के हिसाब से, ओवर एक्स क्यूब है, ठीक है। अब ये आपको सवाल पूरा गिवन है, अगर आप इस सवाल पे ली हॉपिटाल रूल लगाओगे, अच्छा अभी जब आप पुट करोगे ना जीरो इसके अंदर, तो आपको एक इनडिटर्मिनेट फॉर्म ही मिल रही होगी, हाँ मतलब जीरो अपॉन जीरो वाली फॉर्म मिल रही होगी, ठीक है। तो आप ली हॉपिटाल रूल लगा सकते हो, लेकिन लगाना नहीं, क्योंकि अगर लगाओगे ना आपका सवाल बहुत अजीब सा हो जाएगा। तो इसको दूसरे तरीके से सॉल्व करो जो आप करते हुए आ रहे हो। टेंजेंट को ब्रेक कर दो आप, sine x over cos x, sec x क्या होता है one over cos x minus sine x अपनी जगह पे और डिवाइडेड बाय एक्स क्यूब, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है, मतलब ये हो जाएगा sine x over cos square x. Cos square x को इधर माइनस साइन एक्स से मल्टीप्लाई कर दो तो ये सिंप्लीफाई हो जाएगी sine x minus cos square x sine x divided by LCM क्या था, कॉस स्क्वायर एक्स है ना, तो कॉस स्क्वायर एक्स और नीचे ये क्या है एक्स क्यूब गिवन है, ठीक है। ये सिंप्लीफिकेशन है, आप देख लेना, कोई इतनी मुश्किल नहीं है। उसके बाद क्या करना है, इन दोनों में से आप साइन एक्स कॉमन ले लो। इन दोनों में जब साइन एक्स कॉमन लोगे तो आपके पास sine x अच्छा यहाँ से कॉमन लोगे यहाँ वन आएगा और यहाँ से साइन एक्स हटा दो तो सिर्फ क्या बचेगा, कॉस स्क्वायर एक्स, और नीचे अल्लाह भला करे क्या है, कॉस स्क्वायर एक्स और x cube. One minus cos square आपको पता है साइन स्क्वायर के बराबर होता है, ये पूरी चीज़ साइन स्क्वायर के बराबर होगी। साइन स्क्वायर मल्टीप्लाई साइन क्या होगा, साइन क्यूब एक्स, ठीक है। एक्स क्यूब इसके नीचे लिखा हुआ है। ये जो कॉस स्क्वायर है ना, ये कबाब में हड्डी है, इसको आप कर दो साइड पे, लिमिट पे आ जाओ, क्योंकि ये स्टेप प्रॉपर करने की ज़रूरत नहीं है ना, एमसीक्यूज़ हैं। तो अब आप लिमिट क्या है, एक्स अप्रोच कर रही है ज़ीरो के पास। अब देखो दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना, तो लिमिट लिमिट लगा दो, तो ये भी हो जाएगा sine cube x over x cube, और इस पर भी लिमिट लगा दो one over cos square x. अभी करवाया था इसलिए दोबारा नहीं बता रहा, अभी ये चीज़ समझाई थी आप लोगों को। अच्छा यहाँ क्यूब था ना, तो आप होल क्यूब लगा दो, क्योंकि साइन क्यूब भी है एक्स क्यूब भी है, ठीक है, तो पावर आप थ्री लगा दो। अगेन लिमिट की प्रॉपर्टी है कि लिमिट को आप धक्का करके अंदर कर दो, तो ये हो जाएगा limit x approaches to zero sine x over x cube, और यहाँ पे लिमिट क्या थी, एक्स अप्रोच कर रहा है zero one over cos square x, ठीक है। ये पूरी चीज़ बहुत दफ़ा आप लोगों को बताइए, वन के बराबर होती है, वन का क्यूब वन ही होता है। यहाँ आप जीरो पुट कर दो, कॉस जीरो वन होता है, वन का स्क्वायर भी वन होता है, वन ओवर वन भी वन ही होता है, और वन मल्टीप्लाई वन भी वन ही होता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए है जो करेक्ट है, ठीक है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।